जब हम स्वास्थ की बात करते हैं और अगर कोई कहता है कि आपको कोई बीमारी नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं है आप स्वास्थ हैं जब आप सुबह उठते हैं तो क्या आप जीवन्त और उर्जावन महसुस करते हैं या नहीं हेल्थ शब्द होल यानी संपूर्ण से बनाएं आपके शरीर, मन और उर्जा में संपूर्णता होनी चाहिए जब ये सभी चीज़ें आपके अस्तितु की बुनियादी प्रकृति के तालमेल में होती है तब सुबह उठने पर आपको लगता है आप बस अभी पैदा हो है अगर ऐसा होता है तो इसका मतलब है आप स्वस्त है एक सरल चीज जो आप सभी ललकियां कर सकती है वो है बस अपने भोजन में 40-50% कच्चे भोजन को शामिल करना मतलब वो जीवित हो वो एक जीवित कोशिका होनी चाहिए वो कोई सबजी हो सकती है कोई फल हो सकता है कोई सूखा मेवा हो सकता है या अंकुरित मूम हो सकता है कम से कम 40-50% भोजन जो आप खाते हैं वो जीवित होना चाहिए सिर्फ शरीर में ही नहीं होती भोजन में धी एंजाइम मौजूद होते हैं जब आप भोजन को पकाते हैं तो आप काफी हद तक ये एंजाइम नश्ट कर देते हैं एंजाइम के बिना खाने पर शरीर को मेहनत करनी पड़ती है वो हिस्सा बनाने के लिए जो नश्ट हो गया है और उसके बाद ही वो पचा सकता है आम तोर पर खाने के एक से डेड़ घंटे तक ये शरीर की उर्जा को कम कर देता है उसके बाद धीरे धीरे भरपाई होती है क्या आपने देखा है तो भूजन उर्जा के लिए लेकिन हम ऐसा भूजन बना रहे है कि वो पहले डेड़ घंटों में उर्जा ले लेता है उसके बाद ही धीरे धीरे उर्जा देता है वैसे भी आपका पाचन चाहे जितना भी अच्छा हो फिर भी आप वे सभी एंजाइम नहीं बना सकते जो पकाने में नश्ट हो गए है सिर्फ कुछ हद तक हम बना सकते हैं अगर आपकी पाचन प्रक्रिया बहुत मजबूत और अच्छी है तो आप 40 से 50 प्रतिशत फिर से बना सकते है उसका जो नश्ट हो गया है अगर ये पाचन थोड़ा कमजोर है तो ये संख्या काफी कम है तो जो भी हो अगर आप पका हुआ भोजन खाते हैं तो आपका खाया हुआ 50 से 60 प्रतिशत भोजन आमतोर पर बरबाद हो जाता है लेकिन शरीर को फिर भी उस पर काम करना पड़ता है और जितनी उर्जा ये लगाता है और जितनी तकलीव जहिलता है वो बहुत ज़ादा है कई लोगों के लिए भोजन के कई माइने है लेकिन मुख्य रूप से शरीर के लिए इंधन है अगर आप सही किस्म का इंधन डालेंगे तो ये एक निश्चत तरीके से काम करता रहेगा अगर आप गलत किस्म का इंधन डालेंगे तो ये किसी तरह से काम चलाएगा मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इस तरह से खाएं आउस तरह से खाएं बस प्रयोग करके देखें ठीक है? बस प्रयोग करके देखें आज रात अब आप जब जाएं तो पका हुआ भोजन खाने की जगा फल खाकर देखें कल सुबह आपको अलाम की जरुद नहीं बढ़ेगी आप अलाम से पहले उट जाएंगे और आप देखेंगे कि आपके आँखें भी इस तरह बंद नहीं होंगी आप उटते ही एकदम सतर्क होंगे लोग ये नहीं जानते कि अपने शरीर में बिलकुल आराम से होने का क्या मतलब है दुर्भागे से 95 प्रतिशत लोग ये नहीं जानते क्योंकि आप गलत तरीके का इन्हन डालते हैं आप इस शरीर को हवा की तरह रख सकते हैं आसानी से ये आपसे आगे रहेगा आपको इसे खींच करने ही ले जाना पड़ेगा इसे आपसे आगे चलना चाहिए आप बस सही तरह का इन्हन डाल कर ये कर सकते हैं